राम मंदिर बन गया, आर्टिकल 370 हट गया, ट्रिपल तनाक को खतम कर दिया गया, और CAA लागू कर दिया गया अब इतने सारे मुद्दे पिछले 5 सालों में बीजेपी न अगर कवर किये हैं, तो आप कौन सा मुद्दा बचा है कि वोटर जाएगा, इलेक्शन बूद पर वोट करेगा बीजेपी को, कौन से मुद्दे को ध्यान में रखके वोट करेगा वोट करेगा वो इसलिए चार दशकों से, वो आलमोस सब के सब खत्म हो चुके हैं, बीजेपी के तीन कोर मुद्दे कौन से थे, पहला था राम मंदिर, कि अयोध्या में राम जन्म भूमी पे भाव्या मंदिर का निर्मान होगा, दूसरा था कश्मीर से आर्टिकल 370 को खत्म कर दिया जो शर्नाथी, पाकिस्तान, बांगलदेश और अफगानिस्तान से आयते हैं, उनको नागरिकता देंगे, और पांचवा मुद्दा था कि ट्रिपल तलाग खत्म करेंगे, इन पांच में से चार मुद्दे बीजीपी ने सौल कर दिया, अयोध्या में राम मंदिर बन गया, आर्टिकल 370 कश्मीर से हट गया, CA लागू कर दिया गया, बहुत प्रोटेस्ट हुए देश भर में लेकिन इसके बावजूद उस कानूं को नोटिफाइ कर दिया गया, और फाइनली ट्रिपल तलाग को भी खत्म कर दिया गया, अब इकलौता मुद्दा जो कोर पांच मु आर्टिकल 370 के जा रहे थे लेकिन अब किसी के लिए कि वो उसको रिपीट कर सकते हैं, उन सारे मुद्दो को जोने जिक्र किया था मैनिफेस्टो में वो उनने पूरा कर दिया है, एक और मैं आपको बताना चाहूँग पारस यहाँ पे, वन नेशन वनिलेक्षन, पहली ब वो लिखते हैं, वो कर देते हैं. मेरे हैसाब से यही सबसे बड़ा मुद्दा है चनाव का. यह मुद्दा निये कि मैनिफेस्टों में बीजेपी वन नेशन वन एलेक्शन लेकर आई है, या फिर कॉमन सिविल कोड लेकर आई है. मुद्दा इस बार इलेक्शन का यह है कि आप किसके मैनिफेस्टों पर यकीन कर रहे हैं. दो लोगों ने गैरेंटी दी हैं, एक तरफ है मोदी की गैरेंटी, एक तरफ है कॉंग्रेस की गैरेंटी, जो राहूल गांदी दे रहे हैं. जनता किसी guarantee पी यह कीम करेगी किसकी guarantee actual guarantee वाली guarantee है यह सबसे बड़ा सबाना शवाल है अगर आप track record देखो तो Congress ने आज तक जिस state के election में जितनी guarantee पूरी क engagee कूँ है एक guarantee आप मुझे पताओ जो उनो ने पूरी की हो पुर्व एक हुआ करनाटक तो अपने तो आपने जो गैयरेंटी ते टी तो आपने आपने कोas कि पुरी किया भुटू की है ना आ यह चो को प्र जेकी कוש आता कर देते हैं इन्होंने भी पादा किया थौत लेकिन इस नहीं हुआ पनजाब में जब कि सरकार बनी चन्नी मुख्य मंत्री थे, उस समय ये गैरिंटी पूरी नहीं कि गई, मुफ्द विजली वाली, राजस्थान में भी यह हुआ, मद्रदेश में यह हुआ, अब एक तरफ है मोधी की गैरिंटी, वो यह कह रहे हैं कि हम राम मंदिर बनाएंगे, कानूनी रूप से बनाएंग उन्होंने ट्रिबल तलाग खतम कर दिया, फिर उन्होंने बोला कि हम सीए लागो करेंगे, दुनिया भर में प्रोटेस्ट हुए, देश भर में प्रोटेस्ट हुए, शाहीन बाग हो गया, लेकिन वो पीछे नहीं हटे, उन्होंने कानून नोटिफाय कर दिया, तो अब जग जा ही रहे कि आप किसकी गारेंटी पे बिलिट करोगे हैं तो इस बार की मैनिफेस्टों में उन्होंने कई बड़े मुद्दिलाए हैं और कई दिव्यांग जन है जिनकी जो आवास योजना है उसमें वो उन्हें शामिल करेंगे महिलाओं को ड्रोन पाइलेट बनाया जाएगा एंड लिस्ट गोज ऑन मैं जितना बोलते जाओंगी उतना लिस्ट काफी जादा है बहुत लंबी लिस्ट लाता है यह बहुत लंबी लिस्ट है जो आपने के करके बात कर लेते हैं सबसे बहले बात करते हैं हम युनिफर्म से विल कोट यह मुद्दा अलड़ी उनके मैनिफेस्टों में रहा है लोगों को उमीद थी कि शायद इलेक्शन के पहले ही से लागो कर दिया जाएगा बट ऐसा हुआ नहीं बट मेरी ऐगेसिंग ऐसी है कि जो ट्रैक रेकॉर्ड है मूदी और शाहका I think election जीतने के बाद वो सबसे पहला काम जो करेंगे वो UCC ही लेकर आएंगे इसकी शुरुआत अलड़ी उत्तरा खंट्रे हो चुकी है गवा में अलड़ी UCC है तो जो पहला फैसला होगा बड़ा फैसला वो यही होने वाला है कि पूरे देश में उनिफॉर्म सिविल कोट लागो हो जाएगा इसके बाद जो दूसरा मुद्दा बड़ा मुद्दा लेकर आएं वो जो पहली बार बैनेफेस्टों में आया है वो है अगर आप नोटेस करें तो पिछले एक देड़ साल से लगातार यह मुद्दा बहुत जादा जोर पकड़ रहा है पूरो प्रेसिडेंट जो थे हमारे रामनात कोविन उनके अद्ध्यक्षता में कमिटी भी बनी है कमिटी ने अपनी रिपोर्ट भी सौंप दी अब सर्व उस रिपोर्ट को लागो करने की देर है जैसे ही रिपोर्ट लागो होगी इस पूरे देज भर में हंगामा मचने वाला है जो कि जितनी भी डिजनल पाटीज हैं स्पेशली जो बीजेवी विरोधी पाटीज है वो यही कहेंगी कि हमें खत्म करने के लिए इसको लगू किया जा रहे हैं इसमें एक इंट्रस्टिंग बात मुझे याद आ रही थी कि कॉंग्रेस के कई सारे बड़े नेता हैं इस बात को लेकर अगेंस्ट में भी है लेकिन कुछ-कुछ नेताओं ने ऐसे ओन कैमरा तक कहा है कि यह जो वन नेशन वन इलेक्शन अगर होता है बाइचांस तो फाइनेशली और जो सिस्टमेटिकली पूरा सरकार को सेंटल हो या स्टेट्स हो उनका जो पावर जाता है क किसी एक इलेक्शन को कंडग करने में वो कम हो जाएगा लोगों को परिशानी कम होगी तो प्रैक्टिकली काफी अच्छा उप्शन है यह एक्चुली बहुत अच्छा उप्शन है अगर मैं आपको बताओं कि आजादी के बाद 10 साल तक इस देश में वन नेशन वान इलेक कर दिया गया इस्पेशली जो जनसंग की और जनतादल की सरकारें थी उसके बाद यह जो क्रम था एक साथ चुनाओ करवाने का वो तूट गया और उस मुवमेंट से 70 के दर्शक के बाद से देश में वन नेशन वान इलेक्शन हुआ ही नहीं अगर आप लोजिकली देखें तो यह सबसे अच्छा उप्शन है अच्छा उप्शन है लोग कितना परिशान होते हैं बार बार एलेक्शन ये एक किसी नेता ने प्रचार कर लिया फिर रोडशो हो गया फिर यहां पे सभा हो गई कितना मैंपावर जाता है हर चीज पर इंपक्ट पड़ता है बिल्कु जो पूरी सब्सक्राइब कर दो जो जो दिन भार आपको जो पोस्टर लगे वह दिखते हैं जो पूरी सड़कें खराब फिर देतने पोस्टर लगा लगा के जण्डे लगा लगा के व been अगर हम देश के अलग अलग वर्ग है जैसे कि बुजुर्ग हो गया यूभा पीहा हो और वुमन लेड हम बात करें थे वुमन को ड्रोन पालेट बनाया जाएगा और तीन करोड नहीं लग पती दीडियां अब तक एक करोड हो चुकी है तो ऐसे अलग अलग वर्क के लोगों को टागेट किया गया है लेकिन कॉंग्रेस के मैनिफेस्टों एक लफते पहले रिलीज हुआ उसमें बहुती सिंपल सी चीज मैंने नोटेस करी वो फ्रीवी पर जादा फोकस कर रहे हैं फ्रीवी मतलब फोकट में आप जो लेना चाहों ले सकते हो उनका यह कहना है कि अगर कोई बेरोजगार है तो हम उसको एक लाग रुपे देंगे परिवार की हर गरी महिला को एक लाग रुपे देंगे बीजबी के मैनिफेस्टों में क्या है बेरोजगारों को रोजगार देने के लिए मुद्रा लोन 2 लक्य वजखका मीलगा एक्ल हरूं को रोजगार देने के लिए वनको ड्रोन दिधी बनाई गे आंगनवाडी के फरकर जादा बनाएंगे आप बेरोजगार को बेरोजगार रखना चाहते हो या फिर उसको रोजगार देकर सक्षम बनाना चाहते हो जनता के सामने दो चोईसेस हैं अब वो जो चूस करना चाहें वो कर सकती है मुझे अगर चूज करने के लिए कहा जाएगा तो मैं उसको चूज करूँगा जो मुझे सक्षम बनाने की बात कर रहा है और भी MTHL जो प्रोजेक्ट है वो है तो आने वाले अगले 5 साल में क्या लगता है कौन से बड़े प्रोजेक्स पर धान दिया जा सकता है जो एक बड़ी घुष्णा इस मैनिफेस्टों में होई है वो यह हुई है कि तीन और बुलेटरिन कॉरिडोस जिन पर इमिडिटली काम चुरू हो जाएगा एक बुलेटरिन कॉरिडोर अलड़ी अंडर कंस्ट्रक्शन है मुंबई अम्दाबाद तीन और बुलेटरिन कॉरिडोर्स यह काम शुरू करने की कोशिश करेंगे अगले पांच सालों में इसके अलावा वंदे भारत ट्रेंस की जो संक्या है बढ़ा ही जाएगी इसके अलावा हाईवेज और एक्सप्रेस वेज का नंबर बढ़ा ही जाएगे रिवर लिंकिंग प्रोजेक के उपर बहुत तेजी से काम होगा तो इंफ्रास्ट्रक्टर डेवलप्मेंट जो है उस पे बहुत जादा फोकेस पिछले दस सालों में भी था और आने वाले पांच सालों में अगर नरेंदर मोधी फिर से प्राइम मिनिस्टर बनते हैं तो वो होने ही वाला है उनके पास एक ऐसा आदमी है जो ये काम बहुत अच्छे से कर रहा है निदिंगट करी कि बीजेपी ने अपने मैनिफेस्टों में बड़ी लिस्ट जाहिर किये है लोगों के सामने अब वोटोस को ये ध्यान में रखना है कि वो किसे वोट करना चाहते हैं और किसके मैनिफेस्टों पे वो यकीन करना चाहते हैं मैं हूँ लताव शर्मा मैं हूँ पारस कुठारी डालोग के ऐसे सेगमेंट को और देखने के लिए न्यूच प्लस को लाइक शेर और सब्सक्राइब जरूर करें